Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी FYBCom class semester 2 complete mathematics की सीरीज। जो बच्चे चैनल के साथ न्यू कनेक्ट हैं उनको बता दिया जाए, fybcomsem2maths 2024 के नाम से आपकी प्लेलिस्ट मैंने बना दिया। वहाँ पे जाएंगे तो आपको कंप्लीट मैथमेटिक्स की सीरीज़ आपको देखने मिलेगी। लेक्चर नंबर 5 पे पहुँचे हैं और आज स्टार्ट हो रहा है Time Series में 5 yearly movingaverage. 3 yearly हमने प्रॉपर अच्छे तरीके से कंप्लीट किया, आज बात करेंगे 5 ईयरली का कॉन्सेप्ट। 3 ईयरली अगर आपको समझ में आया होगा तो 5 ईयरली का कॉन्सेप्ट सिमिलर उसी वे में चलता है, वैसा ही पैटर्न में आपका चलेगा। डिटेल देखते हैं question five, find 5 yearly movingaverage. Clear question, question में कोई दिक्कत नहीं है। बट इसके साथ में ग्राफ तो वैसे मैंने आप लोग का Mumbaiuniversity के तो किसी पेपर में देखा नहीं है कि आपको 5 ईयरली के साथ में ग्राफ बोला गया रिप्रेजेंट करने, बट आ सकता है कॉलेज में। भाई कॉलेज बोले कि भाई जो भी गिवन डिटेल्स है और जो आप निकालोगे दोनों को ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दो, ग्राफ पे रिप्रेजेंट करो आप। तो ग्राफ पे बाद में रिप्रेजेंट करते, पहले 5 ईयरली का कॉन्सेप्ट करते हैं। अब 3 ईयरली अगर आप लोग देख के आए हो, मतलब वो समझ सकते हो ना कि इस, इस मूवी का वो पार्ट 1 था, और अगर पार्ट 1 आप देख के आ रहे हो तो पार्ट 2 भी कुछ इसी फॉर्म में होगा, वो देखे हो ना, तो ये चीज़ें आपके लिए काफ़ी आसान बनने वाली हैं जो अभी आप देखने वाले हो। क्लियर है? टेबल में कोई चेंज नहीं है, टेबल जितना आपने वहाँ बनाया था उतना ही टेबल आपको यहाँ भी बनाने हैं। क्लियर है? अब जो बच्चे देख के आए होंगे तो उनको पता होगा कि क्या होगा। जहाँ पे आपने 3 ईयरली किया था वहाँ पे सिर्फ 5 कर दो, बाकी कॉन्सेप्ट आपका सेम है। पहला आपका ईयर का डिटेल होगा, सेकंड क्वेश्चन में जो भी लिखा होगा उसका डिटेल होगा, जैसे इसमें सेल्स लिखा है सेल्स होगा, कॉस्ट लिखा रहेगा कॉस्ट होगा, हम बाकी टोटल आएगा, फिर एवरेज आएगा। चलिए लिख देते हैं क्या है। जैसा पहला क्वेश्चन क्या है अपना, ईयर लिखा था आप ईयर लिख दो। सेकंड सेल्स लिखा है, सेल्स लिखा है सेल्स लिख दो, इन रुपीज़ लिखा है और रुपीज़ लिख दो। क्लियर? नेक्स्ट टेबल आप बनाते थे 3 ईयरली मूविंग टोटल या 3 ईयरली टोटल, तो यहाँ पे 3 की जगह पे 5, 5 ईयरली टोटल, और लास्ट इसका एवरेज 5 ईयरली क्लियर है? आई थिंक क्लियर होगा। चलिए अब ज़रा देखते हैं कौन से ईयर से कौन से ईयर तक ये सेट किया गया है। 97 से आपका स्टार्ट है, कहाँ तक गया है? 2006 तक गया। पहले ईयर कॉपी करते, 97 से आपका स्टार्ट है, कहाँ से स्टार्ट है? 97 से स्टार्ट है। तो चलिए 97, 98, 99, 2000, 1, 2, 3, डिटेल देख लो ज़रा कहाँ तक था, 6 तक है। कहाँ तक है? 6 तक है। 4, 5 एंड 6। क्लियर है? चलिए लाइन ड्रॉ करते हैं ताकि और क्लियरिटी मिले। क्लियर हो गया। चलिए नीचे का टेबल भी बना देंगे, बट पहले और डिटेल्स लिख लें। फर्स्ट ईयर का सेल्स कितना है? 51, 53, 56, 57, 60, 55, 59, 62, 68 एंड 70। लास्ट के दो ईयर की मैं बात करूँ, 68 एंड 70 का डिटेल है, 68 एंड 70। चलिए इसको भी बॉक्स में ले लेते हैं। क्लियर?
क्लियर होगा। थ्री ईयरली में जैसा आपने कॉन्सेप्ट किया था, ध्यान दो इधर, थ्री ईयरली में वैसा ही कुछ फाइव ईयरली में भी आपको करना है। तो फाइव ईयरली का सिंपल सा पैटर्न, स्टार्टिंग के दो खाली रखो और एंडिंग के दो खाली रखो, एंडिंग के भी दो खाली रखो। इसके पीछे का रीज़न समझते क्यों ऐसा बोला जा रहा है। थ्री ईयरली में आप क्या करते थे भाई, तीन साल का था तो एक पीछे साल जाते थे, एक आगे चले जाते थे। फाइव ईयरली में अपोजिट होगा, दो साल पीछे जाना है और दो साल आगे चले जाना है। मतलब क्या बोल रहा हूँ, जैसे जैसे यहाँ पे आप समझो पैटर्न क्या है। आ, मैंने 99 लिया, कितना दिया था 56, तो देखो जरा इधर इसको लिख दिया इधर पे मिडल। फाइव ईयरली करना है तो दो साल पीछे जा रहा हूँ तो दो साल का डिटेल है 51 प्लस 53, क्लियर है ना। और दो साल अगर मैं आगे आ रहा हूँ तो 57 प्लस 60, 57 प्लस 60, यही पैटर्न है। मतलब समझते हैं ज़रा क्या बोला मैंने। मैंने बोला इस ईयर का डिटेल चाहिए था तो ज़रा बात करो। देखो दो साल में पीछे चले गया और दो साल में आगे चले आया, ये सब अपने पास अवेलेबल था। अगर इसके ऊपर वाले ईयर की मैं बात करूँ भाई, 53 का ईयर लेता तो पीछे जाना पड़ता दो साल। और अगर ध्यान दो भाई तो ये वाला ईयर मतलब डिटेल तो हमें पता ही नहीं है ना, ये डिटेल ये देखो आगे तो दोनों डिटेल पता है भाई, बट पीछे भी प्रीवियस भी अपने को दो साल जाना है तो वो डिटेल अपने को नहीं पता, इसलिए ये खाली रखा गया बॉक्स। अब इसमें तो वैसे भी नहीं मिलेगा भाई पीछे दो साल, इसलिए दो स्टार्टिंग के खाली, दो लास्ट वाले भी चलेंगे, क्योंकि यही पैटर्न है। अब इसके आगे क्या करोगे ज़रा ध्यान दो भाई, ये नंबर कैंसिल करो, 51 हटाओ और बाकी कॉपी करो, 53 प्लस 56 प्लस 57 प्लस 60, और 60 के बाद वाला कॉपी कर लो बोले तो 55। बात तो वही होगी भाई, 57 लिखा, दो पीछे जाओ 53, 56, 53, 56, दो आगे आ जाओ 60, 55, वही तो लिखा। अब नेक्स्ट में क्या करो, 53 हटाओ, बाकी जो बच रहे लिखो 56 प्लस 57 प्लस 60 प्लस 55 प्लस, इसके आगे चले जाओ 55 के बाद क्या आ रहा है, 59 आ रहा है। इसको आप यहाँ पे रखो, कोई दिक्कत तो नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है। 56 हटाओ, बाकी लिखो 57 प्लस 60 प्लस 55 प्लस 59 प्लस 59 के बाद क्या दिख रहा है आपको, 62, तो ये आपको दिखेगा 62, कोई दिक्कत तो नहीं। नेक्स्ट हटाओ 57 को, क्या दिख रहा है आपको, 60 प्लस 55 प्लस 59 प्लस 62 प्लस 62 के बाद वाले नंबर पे आएंगे। 62 के बाद वाला नंबर क्या दिख रहा है आपको, सिक्सटी टू के बाद दिख रहा है सिक्सटी एट, सिक्सटी एट दिख रहा है। नेक्स्ट इसमें भी यही करेंगे, फिफ्टी फाइव, अब सिक्सटी हटेगा ना, बाकी लिखेंगे fifty five plus fifty nine plus sixty two plus sixty eight plus last sixty eight के बाद सेवेंटी। इसके बाद भी यही पैटर्न नहीं, क्योंकि सेवेंटी के बाद वाली डिटेल कहाँ पर है। अगर मैं इस ईयर को लिखना चालू करूँ इस ईयर पे, तो भाई पीछे दो साल का डिटेल तो हमें मिल रहा है, बट आगे वाले दो साल सेकेंड ईयर यहाँ क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, इसलिए ये भी खाली रखे जाते हैं। क्लियर है ना, समझ में आ गया? दो बॉक्स लास्ट, दो स्टार्टिंग। अब सबका टोटल करना स्टार्ट करो आप, टोटल करते हैं fifty one plus fifty three plus fifty six, fifty seven, sixty, total आया टू डबल सेवन, यही दिख रहा है। नेक्स्ट की बात करें, fifty three plus fifty six plus fifty seven plus sixty plus fifty five, two eighty one. Next year की बात करें, fifty six, fifty seven, sixty, fifty five and fifty nine, two eighty seven. Clear. Next fifty seven plus sixty plus fifty five plus fifty nine plus sixty two, two ninety three. Next year की बात करें तो sixty plus fifty five plus fifty nine, fifty nine plus, फिर से टोटल करते हैं, sixty plus fifty five plus fifty nine plus sixty two plus sixty eight, three zero four. Next year की बात करेंगे तो fifty five plus fifty nine plus sixty two, sixty eight, seventy, three one four. अब इसी का एवरेज कर दो, मतलब two seventy seven, two eighty one, two eight seven, two nine three, three zero four, three one four. Average करना बहुत आसान है, divide by divide by divide by divide by five year का टोटल है तो divide by five, three year का टोटल था तो डिवाइड बाई थ्री किया था। पांच नंबर को प्लस किया ना भाई, पाँच को प्लस, एवरेज करना तो यही कॉन्सेप्ट है भाई, जितने नंबर का आपने प्लस किया है उतने से डिवाइड कर दो। तो डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं, two seventy seven divide by five करेंगे fifty five point four, नेक्स्ट ईयर की बात करें 281 डिवाइड बाई 5 की बात करते हैं 56.2। नेक्स्ट ईयर की बात करेंगे 287, 287 डिवाइड बाई 5 57.4, 293 divide by 5 58.6, 304 divide by 5 60.8, next 314 divide by 5 62.8। ये हो गया आपका। यहाँ तक मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। अब इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ग्राफ में ध्यान रखना दोनों की बात किया है, ये भी रिप्रेजेंट करो आप। और इसके बाद जो आपने 5 ईयरली movingaverage का कॉन्सेप्ट निकाला, मतलब ये जो आपने निकाला है भाई, इसको भी रिप्रेजेंट करो। तो चलिए रिप्रेजेंट करना स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो आपको कॉलेज में ग्राफ पेपर मिलेगा, ग्राफ पेपर मिलेगा तो भाई परफेक्ट एक्यूरेट आपका आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बट ग्राफ पेपर नहीं मिला तो ध्यान रखना तब प्रॉपर कोई भी बच्चा नहीं बना पाएगा, क्योंकि प्रॉपर मेजरमेंट पॉइंट में कैसे हो पॉसिबल है। तो वहाँ पे लगभग आपका चलने वाला आंसर। अब जैसे बात करो कौन से ईयर से, पहले तो कौन से ईयर से स्टार्ट था वो क्वेश्चन की बात करो। 2006 तक तो गया है, बट स्टार्ट कहाँ से, 97 से, 97 से जाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, कहाँ से, 97 से। ये हो गया मेरा 97, 98, 99, 2000, 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6। मतलब अगर आपको ग्राफ नहीं मिला तो 1 सेंटीमीटर का सब में गैप रखना, 1 1 सेंटीमीटर का रखना है, ठीक है। अब सेकंड है कि भाई इस लाइन पे वाई एक्सिस पे क्या रहेगा, इस पे तो ईयर रहेगा, फर्स्ट पे याद रखना ईयर ही रहेगा है। सेकंड पे ये नंबर देखो कहाँ से लगभग स्टार्ट हो रहा है, 51 से स्टार्ट है, मतलब 50 के आसपास से ही दिख रहा है, 70 तक दिख रहा है। तो सबसे बेस्ट होता है पता है क्या, सबसे बेस्ट ऑप्शन बताता हूँ, 1 2 3 4 5, ये मेरा हो गया 55, 1 2 3 4 5, ये मेरा हो गया 60, 1 2 3 4 5, ये हो गया मेरा 65, 1 2 3 4 5, ये हो गया 70, और आई थिंक 70 हाईएस्ट है, 70 हाईएस्ट है, 70 हाईएस्ट है। तो देखो इधर आपके, अ, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करना काफ़ी हमारे लिए आसान हो जाएगा कि भाई पाँच पाँच का गैप लिया है। अब आप क्या कर सकते हो, वन सेंटीमीटर या फिर टू सेंटीमीटर का मेजरमेंट कर लेना आप लोग, ठीक है, उसी वे पे लेना। पहले जो सिंपल सा क्वेश्चन दिया था पहले उसकी बात करो। 97 में 51 है, कितना है फिफ्टी वन, तो 51 कहाँ पे आएगा ज़रा उसकी बात कर लो भाई। वन टू थ्री फोर फाइव, तो 51 तो इसी पे आ जाएगा, पहले ही पॉइंट पे आपको दिख रहा है, क्योंकि वन वन का गैप लिया तो देखो कितना आसान हो गया करना भाई, यहाँ पे दिख गया पहला ही। सेकंड ज़रा ध्यान दो कितना है, 53 है, फिर 56 है। सेकंड 53, 98 पे 53, 53 मतलब 51, 52, 53, देखो इधर दिख रहा होगा 53 है। और उसके बाद क्या था, 56 है। नेक्स्ट ईयर पे 99 पे 56 मतलब 55 के ऊपर जाओ आप, ये देखो हो गया 56। और 56 के बाद 57 है, एक और लाइन ऊपर चले जाओ, क्लियर दिख रहा होगा, 57 हो गया। 57 के बाद 60, फिर 55, 60 है नेक्स्ट ईयर की अगर मैं बात करूँ, 60 तो हमने सीधा ग्राफिकल यहाँ पे दिखाया है, तो ये तो सामने ही दिखेगा अपना। 60 देखो सामने, क्लियर है। 60 के बाद कितना था ज़रा बात करो फिर से क्वेश्चन, 60 के बाद 55 है, 60 के बाद नेक्स्ट है 55, तो नेक्स्ट 55, 55 पे आ जाओ सामने, यहाँ हो गया 55, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट बात करो कितना है, 55 हो गया। 59 है, 59 की बात करो कहाँ पे आएगा, 59 बोले तो 60 से एक कम हो जाएगा, 60 से एक कम मतलब इस लाइन पे आएगा, इस लाइन पे आ जाओ भाई, एक और कम कर दो, इधर पे आ जाओ, क्लियर है। और इसको इसी टाइम हम लोग क्या करते हैं, लाइन मिलाते हुए चलेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। एक इधर हो गया, फिर ये अपना इधर आ जाएगा, हम्म। फिर इसके बाद ये इधर आया, क्लियर है। ये यहाँ पे नहीं नहीं नहीं, ये इधर ऊपर, क्लियर, इधर आएगा ये इधर। चलिए कहाँ तक हो गया, थ्री तक हो गया। अब फोर की बात कर लेते हैं। सिक्सटी टू है, फिर सिक्सटी एट है, सिक्सटी टू फिर sixty eight, sixty two, four में सिक्सटी टू कहाँ पर आएगा, sixty one plus two, sixty के बाद दो लाइन जाना है ऊपर, sixty one and two, sixty इधर है, सिक्सटी वन टू, यहाँ पे देख लो 60, 61, 62 क्लियर दिख रहा होगा आपको। 62 के बाद कितना था, 68, लास्ट है 70। 68 वही 5 में 68 जाओ, 68 आपको कहाँ दिखेगा, 65 के भी तीन ऊपर, मतलब 66, 67, 68, मतलब इस लाइन पे आ जाओ आप, ये लाइन पे आना है 68, और लास्ट आपका है 70, मतलब सामने वाले लाइन पे आना है। क्लियर है? सामने देखो 70, क्लियर है कि नहीं? चलिए ये काम हमने कर दिया इधर, क्लियर है? I think clear होगा किसी बच्चे को, इस, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अब सेम ऐसे ही आपको चलना है, सॉरी सेम यही पैटर्न। अब आपको ट्रेंड लाइन बोलने दिखाओ, अब पॉइंट को इग्नोर करना है, इसी ध्यान रखना। Fifty point, uh, fifty five point four है तो 55 ही काउंट करना आप, 56.2 है 56 ही काउंट होगा, 57.4 है 57 काउंट होगा, 58.6 है तो 59 काउंट होगा, क्योंकि पॉइंट के बाद 6 है। जब पॉइंट के बाद 5 या फिर 5 से ज़्यादा रहेगा तो एक इंक्रीमेंट कर देना आप। 60.8 है तो 61 काउंट होगा, 62.8 है तो 63 काउंट होगा। ये चीज़ ध्यान रखना। पॉइंट में कोई एग्जामिनर आपका नहीं लेके बैठेगा उधर पे मेजरमेंट करना, उसका एक्यूरेट आंसर पॉसिबल नहीं है। तो ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं इसको। 55.5 बोले तो 55, फिर 56, पहला 55, पहला है आपका 55, 55 पहला आ गया इधर, फिर सेकंड 56 ये भी इधर आ गया, 55 56 हो गए। नेक्स्ट ईयर, और एक चीज़ मिस्टेक हम लोग कर रहे हैं इसमें, क्या मिस्टेक कर दी है पता है? मुझे लगा ही था मिस्टेक हो जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग के 2 ईयर तो हमारे खाली है ना, ये चीज़ तो हम लोग ने ध्यान नहीं दिया और ये जल्दबाजी में गलती हो गई, तो इसको हटा दो। ये 2 साल छोड़ना है अपने को, मतलब 99 से स्टार्ट होगा, 99 में 55 इधर आएगा, फिर आएगा 2000 तो ये भी इधर आएगा, ये चीज़ ध्यान रखना, नहीं तो मिस्टेक हो जाएगी जैसा मैंने कर दिया अभी। नेक्स्ट बात करेंगे 57, फिर 59, 57 है, उसके बाद 57 आपका कहाँ पर आएगा, 55 के बाद 56, 57, 57 आपका यहाँ पे ये राइट है, 57, 57 के बाद क्या था, 59 है, फिर 61 है, 59 है अगला, 59, 59, 59 मतलब 60 से एक कम आ जाओ, क्लियर है? फिर 61 है, 61, 60 से एक ऊपर जाओ, यहाँ सामने देखते रहा करो, 60, 61, 61 वाले लाइन पे जाएँ। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, लास्ट आपका 63 है, मतलब 2004 63 है, मतलब 61 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया। क्लियर है? आई थिंक क्लियर होगा। अब जब ध्यान देना, इसको अब मिलाना है आपको। अब यहाँ पे आपको डॉट रखना स्टार्ट करना है, क्योंकि दोनों सेम नहीं दिखना चाहिए। मतलब एक सीधा स्ट्रेट लाइन मिला देना, दूसरा थोड़ा बीच बीच में डॉट रखना है। क्लियर है? क्लियर? अब दोनों शो करो आप क्या है। ये जो आपने खींची, ये खींची है five yearly, five yearly movingaverage की लाइन, बराबर है ना? यही तो आपने खींचा भाई, movingaverage की लाइन या फिर ट्रेंड लाइन आप बोल सकते हो। और ये जो था, इसकी अगर मैं आपसे बात करूं, ये जो था original time series line, original time series line, इसको आप दिखा भी सकते हो। यहाँ पे बॉक्स बना लेना, जो आपने स्ट्रेट लाइन खींचा और इस तरीके से आपने डॉट खींचा, तो डॉट किस पे खींचा है भाई? फाइव ईयरली वाले पे, फाइव ईयरली movingaverage. और सिंगल लाइन किस पे खींचा था? जो हमारा ओरिजिनल Time Series है। क्लियर है कि नहीं है? आई थिंक क्लियर होगा, मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को कोई डाउट कंफ्यूजन होगा। जो नंबर्स का डाउट कंफ्यूजन होगा ध्यान रखना, पहले ही मेंशन कर दो, बहुत टेंशन नहीं लेना अक्सर अगर कुछ डिफरेंस आया तो नंबर कैंसिल होगा नहीं, क्योंकि एग्जामिनर जो भी आपके टीचर चेक करेंगे वो कोई प्रॉपर वहाँ पे, अ, पेंसिल स्केल का यूज़ नहीं करते। वो भी अगर देखो ग्राफ पेपर अगर मिला है तब तो चेक होने वाला है, तब तो वैसे एग्जामिनर चेक करके बता देगा सही है कि नहीं है, और ग्राफ पेपर नहीं है तो थोड़ा बहुत डिफरेंस इनकेस रहेगा तो वो चल जाएगा, बट इसी पैटर्न में अपने को सेट करना है अगर ग्राफ आया तो। क्लियर है? आई थिंक हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अभी भी किसी बच्चे को कोई डाउट कोई कंफ्यूजन अगर होगा तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करो। वैसे फाइव ईयरली के मैं टोटल तीन क्लास लेके आने वाला हूँ, मतलब इसके बाद भी दो क्लासेस आने वाली हैं। जो भी थोड़ा बहुत डाउट कन्फ्यूजन होगा वैसे उसमें कवर मैं करा दूंगा, बट फिर भी डाउट कन्फ्यूजन है तो ज़रूर यहाँ पे मेंशन कर देना। क्लियर है कि नहीं?
क्योंकि मुझे मैं ये पर्पज़ से मैथ्स की सीरीज़ आपके लिए चल रहा हूँ कि जो भी बच्चा यहाँ पे कनेक्ट हो फिर उसको कहीं और मैथ्स के लिए किसी यूट्यूब चैनल पे अब जाने की ज़रूरत ना पड़े, मतलब हर एक बच्चा यहाँ पे सेटिस्फाई हो जाए, ये ऑब्जेक्टिव है और प्रॉपर वे में उसको लेक्चर्स यहाँ से मिलना चाहिए। क्लियर है कि नहीं? इसलिए मैं बार बार मेंशन करता हूँ, किसी बच्चे को थोड़ा सा भी कोई डाउट कन्फ्यूजन अगर मैथ्स को लेके आ रही है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें, या फिर वीडियो थोड़ी सी हेल्पफुल लगती है तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, एक छोटी सी डिमांड है जो आप लोगों को करनी है कि जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक अपने कॉमर्स के जो भी फ्रेंड है, चाहे बी कॉम है, बैफ है, B B I, B F M या फिर B M S class, second year, first year, master degree, सबको शेयर करो, क्योंकि हर एक क्लास की most important questions, syllabus and इसी तरीके की सीरीज सब मीन्स हर एक क्लास की यहाँ पे चैनल पे चल रही है, ताकि वो भी बच्चे यहाँ से कनेक्ट हो और उनको भी बहुत सारा बेनिफिट्स इसी तरीके से मिले। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।